Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ paper presentation के बारे में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंग्लिश के पेपर के बारे में। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें कि मैंने आपको paper presentation के बारे में बताया था। उस वाले वीडियो में मैंने आपको जो हिंदी का पेपर होता है वो किस तरह से एक एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन से लेकर आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट तक आपको किस तरह से आपका हिंदी का पेपर करना है, पूरा डिटेल आपको paper presentation पे वीडियो बना के दिया था स्पेसिफिकली MP Board के लिए। तो ये वाला वीडियो भी स्पेसिफिकली MP Board वाले बच्चों के लिए बना है। इस वाले वीडियो में मैं आपको इंग्लिश का paper presentation बताऊंगा, वही बिल्कुल पहले क्वेश्चन से लेकर आखिरी क्वेश्चन तक कैसे आपको पेपर लिखना है पूरी डिटेल आपको दूंगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को शेयर कीजिए। इससे पहले आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि अभी मैं आपको अपने जो टेस्ट है आपके इंग्लिश के और हिंदी के वो टेस्ट सीरीज़ मैंने स्टार्ट करी है। एक तारीख से आपकी वो, सॉरी एक तारीख बोल रहा हूँ, ट्वेंटी वन से आपकी वो जो टेस्ट सीरीज़ है वो स्टार्ट होने वाली है। उसका टाइम टेबल मैंने डाल दिया है। अगर आप नए हो मेरे चैनल पर और अभी तक उसके बारे में नहीं जानते तो प्लीज़ जाके डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक मिलेगी, उसको जाके देख लो। ट्वेंटी वन से मैं आपकी जनरल हिंदी और स्पेशल इंग्लिश की जो टेस्ट सीरीज़ है वो स्टार्ट करने जा रहा हूँ। अगर आपने मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए। मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पर कई बच्चे बोलते हैं कि लिंक ओपन नहीं हो रही है, तो आप लोगों को बता दूं आप टेलीग्राम पे जाके पूरा कैपिटल लेटर्स में डालिएगा MP Board English medium, तो इस तरह का आपके सामने चैनल आ जाएगा। ये देख लो, ये मेरे ग्रुप का आइकॉन है, इस तरह का आप बड़े आसानी से पहचान लेंगे इस ग्रुप को। तो इस ग्रुप पे आपको ज्वाइन हो जाना है। यहाँ पे मैं सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जैसे नोट्स वगैरह हो गए, कोई इंपॉर्टेंट लिंक्स, मेरे वीडियो के लिंक्स या इंपॉर्टेंट मैसेजेस शेयर करता रहता हूँ, तो इस ग्रुप को जा करके ज्वाइन कर लेना। और आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ तो कि जो मैं जो टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ उसका कोई कॉस्ट नहीं है, बस ये मैंने आप लोगों की हेल्प के लिए बनाई है। तो प्लीज़ जितना आपके, चाहे आपकी स्कूल हो, कोचिंग हो, जहाँ से भी बच्चों को शेयर कर सकते हो प्लीज़ इसको शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका बेनिफिट उठा सके। ट्वेंटी वन से आपकी टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है, तो ट्वेंटी वन से पहले आप जितने ज़्यादा बच्चों को इसके बारे में बता सकते हो प्लीज़ बताइए, ताकि मैं जो अपनी मेहनत कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को काम आ सके और ज़्यादा बच्चे इसका फ़ायदा उठा सके। तो इस वाले वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको बता रहा हूँ हिंदी का paper presentation, सॉरी इंग्लिश का paper presentation, तो कैसे आपको इंग्लिश का पेपर लिखना है। सबसे पहला जो आपका जो पेज आता है उसमें तो आपको अपनी इन्फॉर्मेशन, रोल नंबर वगैरह भरना पड़ता है। फिर आप अपन पेज अगर टर्न करते हो तो इस तरह का आपका जो आंसर शीट का पेज है वो रहता है। कई बच्चे मुझे बोल रहे थे कि भैया ब्लैक पेन भी हम यूज़ कर सकते हैं क्या, तो आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि ब्लैक पेन आप यूज़ तो कर सकते हो, ऐसा कई लोग बोलते हैं, पर मैं इंसिस्ट करूंगा ब्लू ही पेन यूज़ करो। फालतू अपना जो आंसर शीट है उसमें रेनबो बनाने का, अलग अलग कलर यूज़ करने का कोई सेंस नहीं आता। बढ़िया एक, एक ब्लू पेन ही यूज़ करो और पेंसिल यूज़ करो, काफ़ी अच्छा इंप्रेशन आता है। और एक और चीज़ बच्चे पूछ रहे थे कि क्या हम यहाँ पर दूसरी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, तो जी हाँ आप कर सकते हो, मैं खुद करके आया था। अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो ना करो, कोई दिक्कत नहीं है। सो अब हम स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन आता है आपका, हम यहाँ मैंने आपके सामने ये स्पेशल इंग्लिश का पेपर लिया दो हज़ार बीस का प्रेफरेंस के लिए। दो हज़ार बीस का पेपर जो मैंने भी खुद खुद दिया था, तो आपको बता रहा हूँ मैंने किस तरह से अटैम्प्ट किया और आपको किस तरह से अटैम्प्ट इसको करना चाहिए। तो 2020 का ये पेपर है। सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है ये आता है आपका एक्सट्रैक्ट। तो एक्सट्रैक्ट में क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे डालना है। कई बच्चे बोलेंगे कि ये यूनिट वगैरह डालना है कि नहीं, ये सब चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं है, सीधा डालिए क्वेश्चन नंबर वन। कैसे लिखना है, यहाँ पे आपको इन्वर्टेड कॉमाज में सबसे ज़्यादा इन्वर्टेड कॉमाज यूज़ करता था क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छे लगते थे और ये मेरे आंसर को हाईलाइट करते हैं अच्छा खासा, तो मैं इन्वर्टेड कॉमाज को ज़्यादा यूज़ करता हूँ। सबसे पहले आपको इन्वर्टेड कॉमाज में लिखना है क्वेश्चन वन इस तरह से। फिर उसके बाद जो है आपके आपके दो तीन वर्ड यहाँ से सामने से ले लेना है और आखिरी के दो तीन वर्ड और डैश डैश करके, ज़्यादा डैश डैश नहीं, बिल्कुल जैसे मैंने लिखा इस तरह से लिखना है। फिर इसके बाद यहाँ का जो first question, second question, third question और फोर्थ क्वेश्चन इस तरह से डाल देना है। ये देखिए आप देख सकते हैं इसका जो question number one two three four five मैंने इस तरह से डाल दिया। जितने भी क्वेश्चन है यहाँ पे वन डाला, यहाँ पे आंसर, इसके नीचे यहाँ पे ए एन एस करके आंसर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, वन डाल दिया, सामने आंसर लिख दो, सीधे खत्म। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं तो सेकंड क्वेश्चन में भी आपको ऐसे करना है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे डालना है, क्वेश्चन नंबर टू जैसे इन्वर्टेड कॉमाज में, फिर वही एक्सट्रैक्ट का और वही पैटर्न जैसा पहले वाले में आपने फॉलो किया उसी पैटर्न से सेकंड वाले क्वेश्चन को भी कर लेना। तीसरा क्वेश्चन आता है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ना है। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा है any six of the following, all right, any six of the following. यहाँ पे आपको सिक्स क्वेश्चन करके आना है तीस वर्ड में, ठीक है। यहाँ पे मैंने शायद पाँच ही लिए, ठीक है। आपको यहाँ पे छः क्वेश्चन करना है, यहाँ पे आपको छः क्वेश्चन करना है। ये है दो मार्क्स के, एक जो क्वेश्चन है यहाँ पे दो मार्क्स कैरी करता है और आपको छः क्वेश्चन करना है इस तरह के। तो आपको क्या, कई बच्चे बोल रहे थे कि इसमें कितनी वर्ड लिमिट, हमें कितनी लाइन्स लिखना है, तो यहाँ पे देख लो मैंने अच्छी तरीके से बताया है। यहाँ पे एक दो तीन चार छः से सात लाइन के बीच में आपको आंसर ख़त्म करना है, कितने, दो मार्क्स वाले, ठीक है। तो आपको आंसर का पैटर्न, तो आपको आंसर लिखना तो कैसे है वो आपको आता होगा कि किस तरह से आपको आंसर लिखना है, मैं बस आपको एक टेक्निक बता रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है, ए नंबर डालना है, नंबर याद से अच्छे से डालना है जो आप लिख रहे हो। यहाँ पे आपको दो क्वेश्चन ज़्यादा दिए हैं या तीन क्वेश्चन ज़्यादा दिए रहते हैं, उसमें से आपको सात छः क्वेश्चन लिखना है। फॉर एग्जाम्पल आठ दिए तो उसमें से आपको छः लिखना है। तो इसमें जो आप नंबर लिखेंगे, जो भी क्वेश्चन लिखेंगे ए बी सी, तो उसको बराबर से डालना। जैसे मैं ए लिख रहा हूँ, ए लिखूंगा, फिर उसके नीचे ए एन एस लिखूंगा, फिर उसके बाद ट्राई करना है कि छः से सात लाइन या पाँच से छः लाइन के बीच में आंसर को ख़त्म करो। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको टू लाइन ड्रॉ नहीं करना है जब पूरा खत्म हो जाता है क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको छः क्वेश्चन करना है तो छः क्वेश्चन आपने लिख लिए, फिर उसके बाद आपको टू लाइन ड्रॉ करना है। टू लाइन ड्रॉ करना बिल्कुल मत भूलना, काफ़ी अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करती है टू लाइन्स आपके पेपर में। चौथा क्वेश्चन आता है, चौथे में आप यहाँ पे देख सकते हो, इस क्वेश्चन में मैंने गलती की थी कि मैंने इसको पढ़ा नहीं था और यहाँ पे मैं एक ही करके आ गया था, बल्कि यहाँ दो करना था, इसके कारण कि मेरे मार्क्स कट गए थे इंग्लिश में। तो ये गलती आपको नहीं करना, अच्छी तरीके से आपको पढ़ना है। ये जो क्वेश्चन है वो चार मार्क्स का है, एक क्वेश्चन चार नंबर का है, ठीक है। तो यहाँ पे आठ नंबर कैरी कर रहे थे ये क्वेश्चन, तो जिसमें से कि चार मेरे सीधे सीधे कट गए थे क्योंकि मैंने एक ही करा था, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि मुझे यहाँ पे दो क्वेश्चन करना था। तो आप ये गलती मत करना, जो क्वेश्चन लिखा है उसको अच्छे से पढ़ना। फिर यहाँ पे लिखना है आपको क्वेश्चन नंबर फोर। फिर उसके अलावा जैसा कि आप मैं अगर आप ए वाला चूज़ कर रहे हो तो ए लिखा, फिर उसके नीचे आंसर लिख दिया मैंने। फिर यहाँ पे आप बोलोगे चार नंबर के लिए हमें कितना लिखना है, तो चार नंबर के लिए आप ट्राई करना दस से बारह लाइन में आपका आंसर खत्म करें। फिर उसके बाद टू लाइन ड्रॉ करना। फिर उसके बाद बी नंबर का क्वेश्चन डालेंगे हम, दो करना था यहाँ पे जैसे बताया मैंने। दूसरा आपको जो भी चूज़ कर रहे हो आप बी चूज़ कर रहे हो या सी, अच्छी तरीके से नंबर डाला। फिर उसके बाद वही दस से बारह या तेरह लाइन में आंसर को ख़त्म करके टू लाइन्स को ड्रॉ कर देना।
फिर हम आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में यहाँ पे आपके पास आता है ग्रामर सेक्शन। कई बच्चे मुझे बोल रहे थे कि भैया आप जो टेस्ट ले रहे हो उसमें ग्रामर सेक्शन का क्या होगा। तो पहले मैं आपको बता दूँ, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे बस दस नंबर का ग्रामर आता है आपके इंग्लिश के पेपर में, और हिंदी के पेपर में शायद twenty two twenty five number का ग्रामर आता है। तो पहले हमको क्या करना है, अगर हम इसको छोड़ भी दे तो हमें पहले नाइन्टी नंबर्स को टारगेट करना है। नाइन्टी नंबर्स आपके कैरी कर रहे हैं चैप्टर्स वगैरह, नाइन्टी नहीं गैस एट्टी सेवेंटी फाइव नंबर आपके पूरे कैरी कर रहे हैं चैप्टर्स। तो पहला हमारा टारगेट है कि हम पूरे चैप्टर्स को ख़त्म करें, वो ज़्यादा नौ मार्क्स कैरी कर रहे हैं। तो पहले मैं चैप्टर्स को ख़त्म करूँगा, फिर उसके बाद हो सके तो मैं आपका ग्रामर सेक्शन और वगैरह बाकी चीज़ें भी, लेटर राइटिंग, ऐसे राइटिंग, उन सब की भी टेस्ट ले लूँगा। तो अब यहाँ पे ग्रामर सेक्शन देख सकते हो। तो ग्रामर सेक्शन में बिल्कुल आपको कोई भी आपको इसमें भी बता रहा हूँ, पेपर में कोई कंजूसी करने की ज़रूरत नहीं, जितना फैला फैला के लिख सकते हो लिखो, बड़े आराम से लिखो। जैसे यहाँ पे एक एक वर्ड में ही आंसर खत्म होता है। जैसे ये वाला ए वाला देख लो, यहाँ पे बस एक वर्ड लिखना है आपको, ऑल है या एवरी है बस। तो यहाँ पे ए डाल दिया हमने, यहाँ पे आंसर लिख दिया, एक लाइन छोड़ा, फिर बी डाला, सी डाला, यहाँ पे आपको एनी फाइव करना है, ठीक है। तो आप बी डाला, सी डाला, इस तरह से आपको करना है। फिर जैसे क्वेश्चन खत्म होता है तो टू लाइन्स को ड्रॉ कर देना है। एक एक लाइन छोड़ छोड़ के लिखो, दूर दूर लिखो, काफ़ी अच्छा प्रेजेंटेशन प्रेजेंट करके आओ पेपर के सामने। पेपर में जो आपका जो प्रेजेंटेशन है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। दूर दूर और सिस्टमेटिक लिखोगे, जितना अच्छा लिखोगे उतना अच्छा आपका इंप्रेशन बनेगा। छठवां क्वेश्चन में भी क्वेश्चन नंबर आपको बार बार बता रहा हूँ, सेंटर में डालना काफ़ी अच्छा दिखता है वो। छठवां क्वेश्चन डाला, यहाँ पे ए बी सी डी जो भी आप कर रहे हो उसको लिख के आना है। फिर कई बच्चों का एक और डाउट चल रहा था कि जैसा ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, कि यहाँ पे आपको दो लिखना है, तो क्या हमको ये पूरा सेंटेंस लिखना पड़ेगा दैट शी इज़ डैश, फिर उसका आंसर, फिर वुमेन विथ, फिर डैश, फिर उसका आंसर, ऐसा नहीं लिखना है। सीधा सीधा जो पहला आंसर है, पहले अगर लवली है तो लवली, फिर उसके बाद कॉमा करके लवेबल आंसर है तो लवेबल लिख देना। आई होप आप समझ पाओगे। फिर उसके बाद हम आते हैं आगे, तो आगे आता है सातवां क्वेश्चन। सातवें क्वेश्चन में भी आपको क्वेश्चन नंबर सेवन इस तरह से ऊपर डालना है। फिर यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये स्वामी एंड फ्रेंड्स का है, जिसका कि आपका ट्वेंटी वन तारीख को टेस्ट होने वाली है। तो ये क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लेना, आपको ये चैप्टर को अच्छे से प्रिपेयर करना है। ट्वेंटी वन को आपकी इसकी टेस्ट है, ठीक है। सो यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर सेवन डाल देना है, इसमें से आपको एक क्वेश्चन करना है, ठीक है, एनी वन, ऑल राइट। यहाँ पे एनी वन लिखा है, तो एनी वन में जैसे अगर मैं पहला वाला चूज़ करता हूँ तो आपको स्वामी के फ्रेंड्स का कैरेक्टर स्केच लिखना है। तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, स्वामी फोर फ्रेंड्स वर। पहले बता देना कि स्वामी के जो चार फ्रेंड्स थे वो कौन कौन थे। यहाँ पे चार फ्रेंड्स का नाम लिख दिया आपने। फिर उसके बाद एक एक करके, जैसे मनी की मैंने हेडिंग डाली बीच में, तीन से चार लाइन मनी के बारे में लिख दी, फिर राजम की हेडिंग डाली बीच में, बीच में हेडिंग डालना तो काफ़ी अच्छा दिखता है, और उनको टू लाइन से अंडरलाइन भी करना। फिर उसके बाद राजम के बारे में लिख दिया, इस तरह पी हेडिंग डाली, पी, फिर ब्रैकेट में सैमुअल्स लिख दिया, ऑल राइट। फिर उस तरह से आपको लिख के आना है। आई होप आप समझ पा रहे हो कि प्रेजेंटेशन के बारे में कितने अच्छे तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन को कैसे करना। फिर उसके बाद आता है आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन भी सेम है, यहाँ पे आपको कोई पाँच क्वेश्चन करना है, ठीक है, पाँच क्वेश्चन करना है आपको इनमें से। तो आपको चूज़ करना है कि कौन कौन से कर रहे हैं, जो भी आप करेंगे उसका नंबर बराबर डालना, ए बी सी डी जो भी कर रहे हो, ठीक है। तो अगर आप ए कर रहे हो तो आठ क्वेश्चन नंबर एट आपने यहाँ पे डाल दिया, फिर उसका ए डाला, फिर यहाँ पे ए एन एस लिखा। चार से पाँच लाइन में आपको इसका आंसर खत्म करना है, क्योंकि दो नंबर का ही एक क्वेश्चन है, ठीक है। वैसे ही आपको पूरे जो करना है पाँच क्वेश्चन वो इसी सीक्वेंस में फॉलो करना है। आपको बराबर से उसका सीक्वेंस नंबर यानी ए बी सी डी जो भी कर रहे हो वो बराबर डालना चाहिए आपको, उसमें मिस्टेक मत करना। और जैसे ही आपके पांच क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं यहाँ पे टू लाइन्स आपको ड्रॉ कर देना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो नाइन्थ क्वेश्चन पे आए, तो नाइन्थ क्वेश्चन से यहाँ पे आपका ड्रामा आ जाता है, जो कि सिल्वर बॉक्स।
सिल्वर बॉक्स में भी आपको पहले क्वेश्चन आता है चार नंबर के लिए। यहाँ पे आपका चार नंबर वाला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे अगर मैं ये वाला क्वेश्चन चूज़ कर रहा हूँ तो आपको जैसे यहाँ पे स्वामी एंड फ्रेंड्स वाला जो हमने क्वेश्चन चूज़ किया था इसमें हम चाहे तो पॉइंट्स में लिख सकते हैं। जैसे चार दोस्त थे तो हमने चार पॉइंट बना के लिख लिया एक एक का, पर यहाँ पे आपको पैराग्राफ में लिखना पड़ेगा। पैराग्राफ में अगर लिख रहे हैं तो ट्राई करो कि आप दो से तीन बार पैराग्राफ को बदलो। जैसे कुछ आंसर आपने इतनी जगह पर लिख लिया, फिर यहाँ से चालू किया, थोड़ा सा ऐसा लिखा, फिर यहाँ से चालू किया, तो इससे क्या होता है काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनता है। आपको इतना बड़ा नहीं लिखना है चार नंबर के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपको लिख लेना है यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको सोलह से सत्रह लाइन लिख के ख़त्म करना है इतने जगह में, इतने आंसर शीट में आपको लिखना है, ठीक है। इतनी जगह छुट्टी है तो छोड़ देना, यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ पीटीओ वगैरह कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, टू लाइन ड्रॉ करके छोड़ देना, इतनी जगह कोई काम की नहीं है। फिर उसके बाद आगे बढ़े तो आगे आता है दसवां क्वेश्चन, ये भी आपका सिल्वर बॉक्स से ही है, तो इसमें से आपको पाँच क्वेश्चन करना है। पाँच क्वेश्चन करना है तो कैसे, आपको स्वामी एंड फ्रेंड्स वाले में ही बता दिया मैंने पैटर्न। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पे हेडिंग ऊपर डालना है, फिर उसके बाद ए बी सी डी जो भी आप सीक्वेंस लिख रहे हैं उसको बराबर से ध्यान में रखते हुए उसका सीक्वेंस लिखना। फिर उसके बाद यहाँ पे चार से पाँच लाइन में आंसर खत्म करना, और जैसे आपको पूरे पाँच क्वेश्चन हो जाते हैं उसके बाद टू लाइन्स को ड्रॉ कर देना। फिर आते हैं हम ग्यारहवें क्वेश्चन पे। ग्यारहवां क्वेश्चन यहाँ से आपका आ रहा है अनसीन पैसेज। तो अनसीन पैसेज को क्या करना है, सबसे पहले कि दो वर्ड, दो, दो तीन वर्ड ले लिए और सबसे आखिरी के दो तीन वर्ड ले लिए। फिर उसके बाद ए बी सी डी जो भी आपके क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे डाल दिए और उनके आंसर लिख दिए। बहुत ईजीली अनसीन पैसेज पे मैं एक आपको वीडियो ला के दे दूंगा अगर आप कहोगे तो, कि कैसे अनसीन पैसेज को जल्दी से जल्दी सॉल्व करें, क्योंकि ये जो चीज़ है ये काफ़ी टाइम बर्बाद करती है पेपर में। फिर आता है हमारा बारहवां नंबर का क्वेश्चन। तो बारहवां नंबर के क्वेश्चन को हमने हेडिंग डाल दी ऊपर। फिर ये भी अनसीन पोएम है, तो अनसीन पोएम में भी यही करना है, दो तीन वर्ड सामने के, दो तीन वर्ड लास्ट के, बीच में डैश डैश कर दिया। फिर उसके बाद ए बी सी डी इस तरह से आंसर लिख के आपको डाल दिया और फिर उसके बाद टू लाइन्स ड्रॉ कर दी। अगर पेज बचता है नीचे तो छोड़ देना। आपको जितना हो सके ट्राई करना है कि अगर आप नया क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हो तो वो एक नए पेज से हो, अगर पीछे थोड़ी सी जगह छूट जाती है तो छोड़ देना, कोई उसमें आपके नंबर नहीं काटने वाला। फिर आता है थर्टीन नंबर का क्वेश्चन। थर्टीन नंबर का क्वेश्चन आता है आपका ऐसे राइटिंग पे। इसमें आपको पाँच ऐसे दिए रहते हैं जिसमें से कि आपको एक करना पड़ता है। अगर आप बोलोगे कि आपको इंग्लिश के ऐसे राइटिंग पे वीडियो चाहिए तो मैं ला के दे दूंगा, पूरी अच्छी तरीके से आपको फॉर्मेट बताऊंगा। इस साल आपको एक टिप, टिप दूंगा कि कोविड नाइन्टीन पे, कई बार बोला भी है मैंने, कोविड नाइन्टीन पे ऐसे प्रिपेयर कर लेना, हिंदी या इंग्लिश दोनों में से आपको एक ना एक जगह पे कोविड नाइन्टीन पे ऐसे देखने मिलेगा, ये गारंटी है। हिंदी या हो या इंग्लिश हो, कोविड नाइन्टीन पे ऐसे प्रिपेयर कर लेना। ऐसे राइटिंग काफ़ी ईजी होती है यार, कोई भी लिख सकता है, बस आपको टॉपिक पता होना है, बाकी आप मन से ही लिखना पड़ता है। ऐसे को कभी याद नहीं किया जाता, ना ही लेटर राइटिंग को कभी याद किया जाता है, बस इनका आपको फॉर्मेट याद रहना चाहिए। तो इन दोनों का अगर आप बोलोगे कि हिंदी का ऐसे, इंग्लिश का ऐसे राइटिंग और लेटर राइटिंग बताइए तो मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा। हिंदी का मैंने लेटर राइटिंग और ऐसे राइटिंग दोनों का फॉर्मेट बता दिया है, अगर वाले वीडियोज़ नहीं देखे तो प्लीज़ जा करके देख लेना। तो इस तरह से आपको लेटर ऐसे जो है उसमें क्या लिखना है, जो भी आपने चूज़ किया, जैसे A B C D E में से जो भी आपने चूज़ किया, जैसे मैंने ए चूज़ किया तो एक आपको पूरी हेडिंग डाल देना है। फिर उसके बाद एक थोड़ा सा पैराग्राफ लिखना है, उसका इंट्रोडक्शन वगैरह, फिर पॉल्यूशन के कौन कौन से टाइप होते हैं वो सब लिख दिया। फिर उसके बाद आखिरी में आपको ट्राई करना है कि एक कॉट लिख दो या कोई एक थॉट लिख दो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था Be a solution not a cause of a pollution, ठीक है, be a solution not a cause of pollution. तो इस तरह के आपके जो भी थॉट्स वगैरह होते हैं वो याद कर लेना है कुछ कुछ, अगर आपके दिमाग में आते हैं तो उसको पुटअप करके आ जाना, काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनाती है सारी चीज़ें। फिर आता है आपका नोटिस। यहाँ पे नोटिस है, आपको आर्टिकल लिखना पड़ता है। मैं प्रीफर करता हूँ नोटिस। अगर आपको नोटिस का फॉर्मेट नहीं पता हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में नीचे कमेंट कीजिए और बताइए। नोटिस को आपको बढ़िया से ऐसे बॉक्स में बना के लिखना पड़ता है। अगर आपको नोटिस लिखना नहीं आता है, ये यार देखो ऐसे राइटिंग, लेटर राइटिंग, नोटिस ये हम बचपन से करते आ रहे हैं, थर्ड फोर्थ क्लास से हम लिखते आ रहे हैं। तो I hope मैं इतना तो समझ सकता हूँ कि आप में से मोस्ट ऑफ the बच्चों की तो प्रैक्टिस होगी, सबको आता ही होगा, तो इस पर मैं उतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं दे रहा हूँ। फिर भी आप अगर कहोगे तो नोटिस का भी, नोटिस, ऐसे राइटिंग, लेटर राइटिंग सबका मैं फॉर्मेट आपको प्रोवाइड कर दूंगा कि किस तरह से आपको लिखना है। तो अगर आप बोलोगे तो मैं कर दूंगा। नोटिस आपका मोर देन आपका वन फोर्थ पेज में आ जाना चाहिए, फिर जो लाइन बचती है उनको छोड़ देना आपको, और ट्राई करना है कि नए पेज से ही नोटिस को स्टार्ट करें। फिर आखिरी क्वेश्चन आता है हमारे पास जो जो कि होता है लेटर राइटिंग। तो लेटर राइटिंग में आपको फॉर्मेट यूज़ करना पड़ता है। लेटर राइटिंग में अगर आपका फॉर्मेट सही है तो आपको पूरे पूरे नंबर मिलते हैं। लेटर राइटिंग में जो पूरे नंबर रहते हैं वो फॉर्मेट पे ही रहते हैं, जो आप इतनी बड़ी बीच में बॉडी रहती है उसके एक ही नंबर रहते हैं, बचे जो चार नंबर वो पूरा आपका जो फॉर्मेट होता है वो कैरी कर रहा रहता है। अगर आप बोलोगे तो आपको फॉर्मेट का वीडियो में ला के दे दूंगा। और जैसे ही आपका पेपर खत्म होता है यहाँ पे टू लाइन ड्रॉ करके दी एंड लिख देना है आपको पेपर में। अब मैं आपको दिखाता हूँ टॉपर की आंसर शीट की किस तरह से आपका जो टॉपर है, MP Board का जो टॉपर है वो किस तरह से आपके आंसर्स को लिखता है। ये देख सकते हैं आप, ये जो टॉपर की कॉपी मेरे सामने है, इसने एक गलती की कि हाँ इसने टू लाइन ड्रॉ नहीं करी तो इसका पेपर थोड़ा सा अटपटा सा दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसकी हैंडराइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, पर कितनी नीटली लिखा है इसने, कहीं भी काटा पीटी वगैरह नहीं दिखेगी आपको। तो आप देख सकते हो, ये देखिए कितनी नीटली इनने पेपर लिखा है। यहाँ पे इन्हें टू लाइन्स अगर ड्रॉ करते तो काफ़ी अच्छा पेपर दिखता, कितना नीटली लिखा है, कहीं भी आप काटा पीटी नहीं होगी। देखो टीचर ने फटाफट कितने अच्छे से राइट भी दिए। तो यही आपको करना है कि काटा पीटी जितने कम हो सके उतना कम करना है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये ऐसे राइटिंग इन्होंने जो ऐसे लिखा है, देखो कितने अच्छे तरीके से बीच में हेडिंग डाली है। फिर उसके बाद ऐसे में एक दो तीन चार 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 पैराग्राफ लिख दिए, फिर यहाँ पे एक थॉट लिख दिया जो भी इनको आता था। इस तरह से आपको भी करना है। ये देखिए नोटिस का फॉर्मेट, आपको अगर बोलोगे तो नोटिस कैसे लिखते हैं, काफ़ी ईजी फॉर्मेट, बहुत आपको रट जाएगा, बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, ऐसा फॉर्मेट मैं आपको बता दूंगा। फिर उसके बाद ये देख सकते हैं आप किस तरह से इनने लिख के आए हैं। आपको कुछ आप इंपॉर्टेंट टिप्स देता हूँ जो कि आपके काफ़ी काम में आएगी। तो इंपॉर्टेंट टिप्स में सबसे पहली चीज़ आपको स्क्रैच नहीं करना। अगर ये मैंने एक वर्ड लिखा, अगर ये गलत हो गया तो मेरे को सिंपली इसको ऐसा कट कर देना है या ऐसा कट कर देना है, मुझको उसको ऐसे इस तरह से घोट घोट के नहीं आना है। इससे क्या है, हमारा जो पेपर है हाईलाइट हो जाता है। आप खुद देखिए, इसमें से अगर मैं यहाँ पे एक वर्ड लिखूँ और यहाँ पे एक वर्ड लिखूँ, दोनों गलत है, मैंने इसको ऐसे काट दिया और इसको ऐसे काटा, दोनों में से ज़्यादा हाईलाइटेड कौन दिख रहा है, ये वाला ना। तो टीचर का ये आपका जो अटेंशन है, आपका जो एग्जामिनर है उसका अटेंशन कैच करेगा, तो ये गलती आपको नहीं करना। दूसरी हैंड राइटिंग, आप यहाँ पे टॉपर की हैंड राइटिंग देख सकते हैं। हैंड राइटिंग उतनी खराब सही नहीं है, मैं इसको एकदम अच्छी हैंड राइटिंग भी नहीं बोलूँगा और एकदम ख़राब भी नहीं बोलूँगा, एवरेज हैंड राइटिंग है।
पर इसने कितने नीटली लिखा है। तो हैंड राइटिंग मैटर नहीं करती, आपकी हैंड राइटिंग कैसी भी हो, पर आपको क्या करना है, नीटनेस रखना है पेपर में, अच्छे से लिखना है, गोदा गादी काटा पीटी वगैरह नहीं करना है, दूर दूर लिखना है। काफ़ी अच्छे तरीके से आप अगर लिखते हैं पेपर तो हैंड राइटिंग आपकी निगलेक्ट की जा सकती है, बस आपको गोदा गादी वगैरह नीटनेस रखना है पेपर में, साफ़ सुथरा लिखना है, ठीक है, हैंड राइटिंग कैसी भी हो। फिर उसके बाद ड्रॉ टू लाइन्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो टॉपर की कॉपी है, पर अगर यहाँ पे दो लाइन ड्रॉ करता तो काफ़ी नीटनेस दिखती है। मेरी कॉपी में तो मैं हमेशा दो लाइन को ड्रॉ करके आता था जहाँ भी मुझे नेसेसरी लगता था। इन्वर्टेड कॉमाज आपको यूज़ करना है, जैसे हेडिंग वगैरह डालते हो तो वहाँ पे इन्वर्टेड कॉमाज लगाओ, ब्रैकेट्स लगाओ, क्योंकि ये सारी चीज़ें काफ़ी हाईलाइटेड दिखाती है आपके पेपर को। जैसे ये देख लीजिए, यहाँ पे मैंने लिखा है इंपॉर्टेंट टिप्स। अगर मैं इंपॉर्टेंट टिप्स को ये इन्वर्टेड कॉमाज और ये लाइन वगैरह हटा दूँ तो कैसा और सा दिखेगा, पर ये इन्वर्टेड कॉमाज के कारण कितना हाईलाइटेड दिख रहा है। तो इस तरीके से आपको करना है। फिर जहाँ पे आप पॉइंट्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने स्वामी फ्रेंड्स वाला आपको एग्जांपल दिया वो क्वेश्चन का, जहाँ पे आप पॉइंट्स यूज़ कर सकते हो, ट्राई करो कि हम पॉइंट्स यूज़ करें, बाकी अदरवाइज़ आपको जैसा अच्छा लगे आप पैराग्राफ भी यूज़ कर सकते हो। इन सारी चीज़ों का आप अगर ध्यान रखते हो और मैंने जैसा बताया वैसा paper presentation आप प्रेजेंट करके आते हो तो डेफिनेटली आपको काफ़ी अच्छे नंबर मिलेंगे आपके एग्जाम्स में। अगर मेरा जो एफर्ट है आपको अच्छा लगता है, आपको एक और बार बोलूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को मेरे जो वो टेस्ट सीरीज़ वाली वीडियो है उसको शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे उसका बेनिफिट उठा सके। और मेरा एफर्ट और वीडियोज़ अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ उसको लाइक कर देना। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।